नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो देखा जाए तो टायर इंडस्ट्रीज में एक खुद के नाम एक अच्छे लेवल में यहाँ पे खड़ा कर है, मतलब खड़ा किए है और साथ ही साथ टॉप फाइव कंपनीज के अंदर खुद के नाम भी शामिल कर चुके हैं। तो कंपनी और और कोई सा नहीं, मतलब और, और को, कोई नहीं है, कंपनी का नाम है ceat, जो इंडिया के fourth largest tyre industries company है। तो इस कंपनी के बारे में आज बात करूंगा क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, सर कंपनी का रिजल्ट आया था, आपने रिजल्ट देखने के लिए बोला, रिजल्ट तो मैंने देखा, मगर कंपनी में रिजल्ट अच्छा होने के बाद भी स्टॉक में गिरावट क्यों हुआ था? आप एक बार ध्यान से देख तो देखिए, स्टॉक में ओपनिंग में ही एक भारी भरकम गिरावट देखने को मिला, कंटिन्यूअसली गिरावट हुआ, उसके बाद रिकवरी हुआ। देखिए मैं पहले बता दूं, पहले तो मार्केट पिछले दिनों में नेगेटिविटी में था, मार्केट का भी हालत इस तरीके से देखने को मिला था, कंटिन्यूअसली मार्केट भी गिर रहा था। उसके बाद लास्ट टाइम थोड़ा सा रिकवरी किए, नहीं तो यहाँ पे ढाई परसेंट के सॉरी दो परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिल गया था। और यहाँ पे ceat का भी हालत उसी तरीके से देखने को मिला, कंटिन्यूअसली फॉल और उसके बाद रिकवरी। अगर मैं आप कंटिन्यूअसली टॉप लेवल से डाउन लेवल तक देखूँ तो अराउंड अराउंड साढ़े पाँच परसेंट तक तेजी देखने को उल्टा हो गया, साढ़े पाँच परसेंट का लॉसेस यहाँ पे देखने को मिला। क्योंकि अच्छा खासा तेजी होने का मतलब कारण था, फिर भी तेजी क्यों नहीं हुआ? बहुत सारे दोस्त दोस्तों ने इसी इसीलिए मुझे कमेंट किया, सर के कंपनी के ऊपर लॉसेस ना होने के बाद भी कंपनी के इस तरीके से गिरावट होने के कारण क्या है। चलो मैं आज आपको समझा देता हूँ, आज उसी के बारे में बात कर लेता हूँ। तो सबसे पहली बात, मैं डायरेक्ट कंपनी के रिजल्ट के ऊपर यहाँ पे आपको लेके आया हूँ। रिजल्ट जो है वो लाखों में है, मैं आपको करोड़ों में कन्वर्ट कर दूंगा, तो आप सिर्फ फिगर आउट देखना। तो टोटल इनकम के बारे में बात करूँ, टोटल इनकम के कंपनी का जो इनकम हुआ वो करीबन करीबन two lakh seventy two thousand nine hundred twenty twenty two sorry nine hundred twenty two और पिछले बार कितना था two lakhs ninety thousand four hundred, पिछले साल में था two lakhs forty one thousand six hundred. तो Overall बात करूँ, यहाँ से यहाँ का जो जर्नी है वो ठीक ठाक है और यहाँ से यहाँ का जो जर्नी है वो ख़राब है। इसका मतलब देखिए, हमेशा कोई बिजनेस स्टार्ट होने से पहले, कोई ईयर साथ ही साथ कोई क्वार्टर स्टार्ट होने से पहले एक एस्टिमेट किया जाता है कि एस्टिमेट के अकॉर्डिंग हमेशा कंपनी एस्टिमेट करते हैं। मान के चलिए आपने एक आपका एक बिजनेस है, आप नहीं चाहेंगे कि आपका इस बार जो सेल्स हुआ दो हज़ार बाईस में, क्या दो हज़ार तेईस में भी सेम टू सेम सेल चाहते हैं कि उससे कम चाहते हैं? ऐसे बिल्कुल भी नहीं ना, उससे आप हमेशा ज़्यादा चाहेंगे। तो यही कारण के वजह से स्टॉक के ऊपर एक प्रेशर देखने को मिला, क्योंकि एस्टिमेट जो है वो मिसिंग हो चुके थे। तो कितने एस्टिमेट मिस हुआ, चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देखेंगे तो कंपनी का टोटल एक्सपेंडिचर मतलब खर्चा, कंपनी के एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो दो लाख करीबन two lakh seven sixty seven thousand, पिछले बार था two lakh eighty six thousand, पिछले सालों में था two lakh forty four thousand. तो Overall बात करूँ, यहाँ पे भी एक चेंजिंग देखने को मिला है और थोड़ा सा इधर उधर डेटा देखने को मिला। अभी फाइनली जो प्रॉफिट एंड लॉस है उसके बारे में बात करूँ तो कंपनी देखिए इस बार प्रॉफिट किया, ऑब्वियसली प्रॉफिट किया, और कितना प्रॉफिट किया मैं आपको दिखा देता हूँ। टोटल आप कॉम्प्रिहेंसिव इनकम देखेंगे, चलो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम और लॉसेस, प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में यहाँ पे बात कर लेता हूँ। तो उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ profit and loss for the period, यही चीज़ आपको देखना है। तो कितना इनकम हुआ है ध्यान से देखना, कितना इनकम किए। कंपनी का इनकम हुआ three thousand four hundred eighty five. इसको मैं अगर करोड़ों में कन्वर्ट कर दूँ तो अराउंड अराउंड थर्टी फाइव करोड़ के आसपास आ जाता है। पिछले बार कितना था, ओनली सिक्स करोड़, मतलब छः करोड़ का इनकम किए थे। पिछले सालों में तो बीस करोड़ का लॉस किए थे। तो आप कहेंगे सर सब कुछ तो ठीक ठाक ही था, कंपनी पिछले साल को भी बीट किया और फिर इस बार को भी बीट किया, फिर भी कंपनी में क्यों लॉस गिरावट देखने को मिला। देखिए कोई नेगेटिविटी नहीं था, स्टॉक के शानदार परफॉर्मेंस देखने के बाद भी स्टॉक में गिरावट हुआ। सर एक ही कारण की वजह से कि स्टॉक ऑल ओवर मार्केट गिरा था, उसके सिनेरियो के हिसाब से स्टॉक में गिरावट हुआ। साथ ही साथ कंपनी के जो इनकम का जो एस्टिमेट था, एस्टिमेट को बीट नहीं कर पाया। तो कुछ कारण बेसिस में मार्केट हमेशा पैनिक सिचुएशन में रहते हैं। मार्केट में थोड़ा सा नेगेटिविटी कोई भी स्टॉक के ऊपर दिखे तो उस स्टॉक के ऊपर भारी भरकम स्पेसर देखने को मिलता है और सेलिंग भी देखने को मिलता है अगर मार्केट सेलिंग मूवमेंट में है, है तो। तो देखिए मार्केट सेलिंग मूवमेंट में था, उस हिसाब से स्टॉक के ऊपर भी भारी भरकम गिरावट देखने को मिला था। क्योंकि अर्निंग पर शेयर के बारे में बात करूँ तो कंपनी के आज तक की सबसे अच्छा खासा अर्निंग देखने को मिला, साढ़े आठ रुपीज़ के आसपास कंपनी ने अर्निंग किया, जो पिछले बार दो रुपीज़ के आसपास था। पिछले सालों में तो अर्निंग रेशियोज पाँच रुपीज़ नेगेटिव था। तो इस कुछ पॉइंट्स आपको मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको भी पता चले जिस कंपनी के ऊपर आप निवेश करके रखे हैं वो किस तरीके से यहाँ पे सिनेरियो क्रिएट कर चुके हैं। तो कंपनी का profit and loss, earning per share सब कुछ आपके सामने मैं इसीलिए डिस्कस किया क्योंकि आपको भी पता चले कंपनी का परफॉर्मेंस अभी क्या हो रहा है। देखिए और एक पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अभी इस रेशियोज के हिसाब से देखा जाए तो कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी, तो डेप्थ ऑफ इक्विटी रेशियोज क्या बता रहा है कि पॉइंट सेवन वन के आसपास है, जो पिछले बार पॉइंट सेवन जीरो है, पिछले साल में कितना पॉइंट सिक्स नाइन है। तो ये भी एक कारण है जिसके कारण स्टॉक के ऊपर गिरावट देखने को मिला, क्योंकि इनकम अच्छा होने के बाद भी कंपनी अभी तक डेप्थ को कम नहीं कर पाया, कर्जे को कम नहीं कर पाया। हमेशा मैं आपको बोलता हूँ जिस कंपनी में पॉइंट फाइव जीरो के नीचे आपको डेप्थ देखने को मिलेगा उस कंपनी के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस रखना। तो यहाँ पे तो जो रेशियोज है वो पॉइंट फाइव जीरो के ऊपर है और इस बार उतना कम नहीं हुआ जो पिछले बार कम था। तो यही एक कारण के वजह से स्टॉक के ऊपर गिरावट हुआ है। तो मैं आपको बार बार बोलता हूँ आप स्टॉक के बारे में जानकारी लीजिए, उसके बाद कोई भी स्टॉक के ऊपर स्विंग ट्रेडिंग हो, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग हो, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हो, कुछ भी आप कर सकते हैं, मगर उससे पहले आपको स्टॉक के बारे में जानकारी होना चाहिए।
तो देखिए इस कंपनी के ऊपर क्या निवेश करना चाहिए। देखिए मैं दो बातों में आपको पूरा डिटेल्स क्लियर कर दूंगा। कंपनी में दम तो है, अभी देखा तो कंपनी कंटिन्यूसली उतना खास परफॉर्मेंस अभी इस दो सालों में नहीं कर रहा है, पहले अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहा था। कंपनी आपको रिटर्न के हिसाब से अच्छा खासा रिटर्न दिया, बीच में पाँच साल में कंपनी कुछ खास रिटर्न नहीं दिया। सेल्स ग्रोथ अच्छा होने के बाद भी प्रॉफिट ग्रोथ लगातार लगातार नेगेटिव है, क्योंकि देखिए जब क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ जाता है, अब सभी जानते हैं क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ जाने के कारण सबसे ज़्यादा प्रेशर इसी तरीके से कंपनीज को देखने को मिलता है, क्योंकि रॉ मटेरियल्स के हिसाब से क्रूड ऑयल इसकी ज़रूरत है और रॉ मटेरियल्स के हिसाब से क्रूड ऑयल को वो खरीदते हैं। तो इस हिसाब से कंपनी को एक बहुत बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट जरूर देखने को मिला था, इसीलिए सेल्स डाउन नहीं हुआ मगर प्रॉफिट डाउन हो चुके थे। साथ ही साथ इंस्टीट्यूशन क्या कर रहे हैं वो आपको देखना है। देखिए इंस्टीट्यूशन इसके ऊपर भरोसा करते हैं कि नहीं करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करके आप निवेश कर सकते हैं। जैसे देखिए प्रोमोटर के पास पहले जितना होल्डिंग था उस उतना ही होल्डिंग है, एफ I S के पास भी जितना होल्डिंग था उसी तरीके से होल्डिंग अभी देखने को मिला। डी एस ने होल्डिंग बढ़ा चुके हैं और पब्लिक यहाँ पे होल्डिंग सेम टू सेम रखे हुए हैं। तो इस कंपनी में एक पोटेंशियल आपको जरूर दिखेगा, कंपनी में दम है क्योंकि इंस्टीट्यूशन भी इस कंपनी के ऊपर टिके हुए हैं। इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी के ऊपर कल जाके निवेश कर दीजिएगा, आप कंपनी का हर पैरामीटर चेक करिएगा, कंपनी का वैल्यूएशन चेक करिएगा। मुझे अभी वैल्यूएशन के हिसाब से कंपनी में नेगेटिविटी देखने को मिला, क्योंकि देखिए पैक रेशियो नेगेटिव है, साथ ही साथ कंपनी का कर्जा भी देखा जाए तो पॉइंट सेवन थ्री रुपीज़ के आसपास है। कंपनी का देखिए मार्केट कैप टू सेल्स ठीक ठाक है, इंटरेस्ट कवरेज बहुत कम है और साथ ही साथ कंपनी का कैश फ्लो हाथ में नेगेटिव है। कोई बात नहीं, कैश फ्लो नेगेटिव हमेशा होता रहता है क्योंकि कंपनी के हाथ में जो कैश आते हैं वो कैश वो खुद री इन्वेस्ट भी कर देते हैं। तो छह हज़ार करोड़ का कंपनी है, छोटा कंपनी है, मल्टीबैगर भी बन सकते हैं। तो सत्तर करोड़ के आसपास कंपनी एनुअल इनकम करते हैं। सारे पैरामीटर्स आपको इसीलिए दिखाया हूँ क्योंकि आपको भी पता चले इस कंपनी में अंदर क्या चल रहा है। तो चार्ट पैटर्न बहुत इंटरेस्टिंग लेवल से बैक किया है, मैं आपको बता दूँ, मैं इसको टेलीग्राम में भी अपडेट किया था और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो लेवल्स है इस लेवल को यहाँ पे टच किया, उसके बाद देखिए किस तरीके से गिरावट हुआ, किस तरीके से यहाँ पे गिरावट हुआ। और कोविड के सिचुएशन के बाद कंपनी रिकवरी करने का कोशिश तो किया, फिर से क्रैश हो गया और फिर से रिकवरी करने का कोशिश किया, वही वही जोन में आके खड़ा हो गया, जो जोन इसको रेजिस्टेंस जोन बोलता है और साथ ही साथ एक सप्लाई जोन भी है। क्यों सप्लाई जोन है? क्योंकि यहाँ से बिग क्रैश देखने को मिला। जब कोई कोई लेवल से बड़ा सा क्रैश देखने को मिलता है उस लेवल को सप्लाई जोन कहा जाता है। सप्लाई जोन बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत मतलब महत्वपूर्ण पॉइंट होते हैं, जहाँ पे मैं बहुत बार ट्रेड लेता हूँ, जहाँ पे मैं इंट्राडे ट्रेड बहुत बार लेता हूँ सप्लाई जोन डिमांड जोन के ऊपर, क्योंकि वही पॉइंट में आपको छोटा सा स्टॉप लॉस दिखेगा उसके ऊपर और टारगेट आप बढ़ा ले सकते हैं अकॉर्डिंग टू आपके आपका टारगेट रेशियोज कितना है। तो मैं इस तरीके से ट्रेड लेता हूँ और मैं टेलीग्राम में भी उसका अपडेट देता हूँ, तो आप टेलीग्राम में जाकर ज्वाइन होकर सारे इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं और उसका फायदा भी उठा सकते हैं। तो टोटली एजुकेशन पर्पस में वीडियो था, कोई बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था। आप एक बार रिसर्च करना, उसके बाद निवेश करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।